पिछली वीडियो में हमने हरिवारान सराय बच्चन की पहली रचना के बारे में पढ़ा था जिसका नाम था आत्म पर्चे अभी इस वीडियो में हम इनकी दूसरी रचना जो निशा निवांतरण से ली गई है दिन जल्दी जल्दी ठलता है सिर्शक पढ़ेंगे हो जाए ना पथ में राट कहीं मंजिल भी तो है दूर नहीं यह सोच ठका दिन का पंथी जल्दी जल्दी चलता है दिन जल्दी जल्दी ठलता है कभी हरिवांस राइबच्चन जी कहते हैं कि एक राही जो होता है एक पंथी जो होता है वह अपने मंजिल तक पहुचने के लिए कैसे चलता है कितनी यातनाय करता है उसी के बारे में यहां यह बता रहे हैं केते हैं हो जाये ना पथ में रात कहीं एक राही बटो जो होता है और जहाना दूर नहीं और हमारी मंजिल जहा हमको जाना है पहुचना है वह ज़्या दूर नहीं रह गए इस अर्थाथ हमो चल्दी ही चलना क्या यह अपने रफ्तार को तेज बनानी चाहिए यह सोच ठका दिन का पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है यह सोच करके कि कहीं रास्ते में देर ना हो जाए, रात ना हो जाए हमारा जो मुकाम है, हमारी जो मंचिल है वो बहुत नजदीक है यह सोच करके जो पंथी होता है, राही होता है अगर ठका हुआ भी है तब भी वो जल्दी जल्दी चलने का प्रयास करता है अपनी बंजेता पहुचने के लिए दिन जल्दी जल्दी धलता है और ये दिन अपनी रफ्तार में जल्दी जल्दी धल रहा है धल रहा है चल रहा है कभी दूसरी जचना में क्या कहते हैं बच्चे प्रत्यासा में होंगे यहां इनोंने एक चिडिया के बारे में बताया है एक पक्षी के बारे में बताया है कि एक पक्षी कैसे अपने जीवन्यापन करती है तो वही बता रहे हैं बच्चे प्रत्यासा में होंगे नीडों से जहाक रहे होंगे यहां ध्यान परों में चिडियों के भरता कितनी चंचलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है साम जब होती है संध्या का समय होता है उस समय जब चिडिया उड़ने के लिए बाहर दूर तक निकल जाती है उस समय उसकी दिमाग में क्या चलता है है वह सोचती है कि उसके बच्चे बच्चे प्रत्यासा में होंगे नीडों से जाक रहे होंगे और अपने नीडों से मतलब घरों में से जाक रहे होंगे कि उनकी मा आ रही है यह द्यान परोस में चिडिया के भरता कितनी चंचनता यहां ठ्यान करके यह सोच करके जो चिडिया है दूर कहीं उडान भर रही है वह यह सोच करके उसके परों में उसके पंखों में और भी ज्यादा फुर्ती आ जाती है चंचनता आ जाती है कि उसके बच्चे घरों में उतकी उमीद लिए ध्याक रहे होंगे देख रहे होंगे कि उनकी मा आ रही होगी दिन जंधी जंदी ठलता है का भी कहते हैं कि यह दिन कि आने जंदी जंदी ढद्न रहा है अपनी रफ़तार में चल रहा है मुझसे मिलने को कौन विकल मैं हूँ किसके खित चल चल यहाँ प्रश्ण सिथिल करता पद को भरता उन्में दिल बलता दिन जल्दी जल्दी ठेलता कभी कहते हैं कि मुझसे मिलने को कौन विकल कभी कहता है कि मुझसे मिलने के लिए कौन व्याकूल हो रहा है अर्थाद वहाँ चिडिया अपने आप में अपने मन में यह विचार कर रही है कि वो कौन है जो मुझे से मिलने के लिए इतना परेशान है इतना ब्याकुल है मैं हूँ किसके हित चल्चत